नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Harender Yadav और आप देख रहे हैं मेरा channel math with Harender Yadav. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम element of mathematics class tenth कर रहे हैं और इसी सीरीज के अंदर हमने एक्सरसाइज 12.2 के क्वेश्चन नंबर 10 तक फिनिश कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, इस सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 11 देखिए दोस्तों। The area of an equilateral triangle is 49 under root three centimetre square. कह रहा है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसका एरिया दे रखा है 49 under root three centimetre square के इक्वल। अब कह रहा है टेकिंग ईच एंगुलर पॉइंट, कह रहा है उसका जो एंगुलर पॉइंट है उसको हम एज ए सेंटर लेंगे। ए सर्कल इज डिस्क्राइब्ड, कह रहा है वहां से एक सर्कल बन रहा है विद रेडियस, जिसकी रेडियस जो है with radius each to half the length of the side of the triangle, जो कि आधी है किससे, उसकी जो साइड है, किस ट्रायंगल की जो साइड है उसके हाफ से, उसके आधे के इक्वल है वो। तो अब यहाँ पे कह रहा है as shown in the figure, जैसा कि फिगर के अंदर दिखाया हुआ है। Find the area of the triangle not included in the circle, उस एरिया को फाइंड आउट कीजिए जो सर्कल के अंदर इंक्लूड नहीं है, यानी कि ये वाला एरिया जो है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और इक्विलेटरल ट्रायंगल की सभी साइडें क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तीनों साइड, तीन साइड होती हैं ट्रायंगल की और तीनों की तीनों साइडें क्या हैं, इक्वल होती हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल की। साथ ही साथ इक्विलेटरल ट्रायंगल के तीनों एंगल भी इक्वल होते हैं, 60, 60 एंड 60 के इक्वल। उसके बाद देखिए यहां से प्रत्येक जो पॉइंट है इसका, जो इक्विलेटरल ट्रायंगल के जो एक पॉइंट है, हर, हर कोई जो पॉइंट है उसके वहां से उसको सेंटर मानते हुए उन्होंने क्या किया है, सर्कल बनाए हुए हैं। तो यहां से देखिए तीन सर्कल हैं और तीनों एक दूसरे के साथ में क्या है, टच हैं। और वो क्या कर रहे हैं, उनकी रेडियस किसके इक्वल है, उसकी जो रेडियस है वो ट्रायंगल की साइड के हाफ के इक्वल है, यानी कि उसके आधे के इक्वल है। तो यहां से देखिए हम कैसे इसको फाइंड आउट करेंगे, देख लेते हैं। सबसे पहले तो हमें दे रखा है इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया, तो यहां पे लिखेंगे area, area of an equilateral triangle, equilateral triangle, equilateral triangle का एरिया दे रखा है कितना, 49 अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल। अब यहां से हमें पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है एरिया फाइंड आउट करने के लिए, तो होता है अंडर रूट थ्री अपॉन में फोर इंटू में ए स्क्वायर, ये होती है साइड। तो यहाँ पे हम साइड भी लिख सकते हैं, ए स्क्वायर भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम साइड लिख देते हैं, सही से समझ में आ जाएगा। साइड का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है 49 अंडर रूट थ्री, ये हो गया। यहाँ पे ये एरिया जो दे रखा है तो एरिया इसके इक्वल हमने कर दिया। अब यहां से देखिए अंडर रूट थ्री को हम लिखेंगे अंडर रूट थ्री अपॉन में लिखेंगे फोर, उसके बाद देखिए साइड का स्क्वायर, तो साइड का स्क्वायर तो क्या करेंगे, साइड का स्क्वायर ही लिखेंगे, साइड का स्क्वायर, साइड की तो वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, हमें पता ही नहीं है। इज इक्वल टू आ जाएगा कितना, forty nine under root three, ये का ये आएगा। तो अब यहाँ से देखिए हम क्या करेंगे, साइड के स्क्वायर को रखेंगे इधर, क्योंकि साइड की वैल्यू निकालनी है हमें, तो साइड के स्क्वायर को रखेंगे इधर, बाकी को उधर भेजेंगे। तो कितना आएगा, 49 अंडर रूट थ्री है, अपॉन में चला जाएगा अंडर रूट थ्री, क्योंकि मल्टीप्लाई में उधर, तो इधर आएगा डिवाइड में, तो अंडर रूट थ्री आ गया, और मल्टीप्लाई में चला जाएगा फोर, फोर चला जाएगा ऊपर मल्टीप्लाई में, क्योंकि वो डिवाइड में था। अब देखिए अंडर रूट थ्री से तो अंडर रूट थ्री कैंसिल हो गया, और ये कितना बन गया, 49 नाइन इंटू फोर के इक्वल। अब क्या करेंगे, हमें साइड की स्क्वायर की वैल्यू थोड़ी चाहिए, हमें तो साइड की वैल्यू चाहिए, तो हम क्या करेंगे, अंडर रूट बोथ साइड करेंगे। तो जैसे अंडर रूट बोथ साइड करेंगे तो ये बन जाएगा क्या, साइड, जो साइड स्क्वायर है वो बन जाएगा साइड, क्योंकि स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा और साइड आ जाएगा। तो ये साइड जो है इसकी इक्विलेटरल ट्रायंगल की, वो इक्वल आ जाएगी किसके, 49 किसका अंडर रूट होता है, किसका स्क्वायर होता है 49, वो होता है 7 का, तो 7 आ जाएगा। उसके बाद देखिए 4 किसका स्क्वायर होता है, 2 का, तो यहाँ पे 2 आ जाएगा। अब 7 2 जो कितना हो गया, ये हो गया 14 के इक्वल, तो 14 सेंटीमीटर हो गई एक इक्विलेटरल की साइड। तो जो इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखा है यहाँ पे, उसकी जो एक साइड है वो इक्वल है किसके, 14 सेंटीमीटर के। तो यहाँ से देखिए जब ये 14 सेंटीमीटर हो गई तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं क्या, radius, radius of the circle, radius of each circle, प्रत्येक सर्कल की जो रेडियस है हम निकाल सकते हैं ईच सर्कल, वो कितनी बन जाएगी, वो बन जाएगी इसके हाफ के इक्वल। वो कह रखा है उसकी जो साइड दे रखी है उसके हाफ के इक्वल है प्रत्येक सर्कल की रेडियस, तो 14 डिवाइड बाई 2 कर देंगे तो ये किसके इक्वल आ गई, ये आ गई 7 सेंटीमीटर के इक्वल। ये हमारे पास रेडियस आ गई एक सर्कल की। जब ये एक सर्कल की रेडियस हमारे पास आ गई तो हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ द सेक्टर निकाल लेंगे। देखिए यहाँ से ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये एक यहाँ से बन रहा है एक सेक्टर, और ये भी एक सेक्टर बन रहा है, और ये भी एक सेक्टर बन गया, और तीनों के तीनों सेक्टर क्या है, इक्वल है, क्योंकि 60 डिग्री के एंगल है तीनों के साथ में, तो तीनों का जो एरिया आएगा वो इक्वल आएगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, हम एक का एरिया निकालेंगे और उसको 3 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तीनों का एरिया एक साथ निकल करके आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए क्या आएगा, area of sector, area of sector, area of sector is equal to आएगा किसके, क्या फॉर्मूला होता है एरिया ऑफ सेक्टर का, तो यहाँ से होता है theta upon three sixty, theta upon three sixty into में पाई आर स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है। तो बस यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे, थीटा कितना है 60 डिग्री, अपॉन में 360 और इनटू में पाई, पाई की जगह 22 अपॉन सेवन रखेंगे और आर स्क्वायर, आर कितना है भाई, रेडियस कितनी दे रखी है, तो रेडियस यहाँ से दे रखी है 14 की बन गई थी 7, तो 7 मल्टीप्लाई बाई 7 बन जाएगी। तो 7 से 7 कैंसिल हो गया और 0 से 0 कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, ये आ गया। अब यहाँ से हम कैंसिल करें तो टू थ्री जा सिक्स और ये टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो कितना आ गया ये, ये आ गया सेवेंटी सेवन अपॉन में 3 सेंटीमीटर के इक्वल, सॉरी सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल, क्योंकि ये एरिया है ना, एरिया ऑफ सेक्टर है, तो ये आ गया। अब यहाँ से तो आया एक सिंगल सेक्टर का, और यहाँ पे हम निकाल लेंगे तीनों सेक्टर सेम है ना, सी-, तीनों का एरिया सेम है, तो 3 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, 3 से मल्टीप्लाई इसको हम कर देंगे, तो यहाँ से आएगा area of 3 sector, area of 3 sectors is equal to आ जाएगा 3 मल्टीप्लाई बाई 77 अपॉन में 3 के इक्वल। तो यहाँ से देखिए 3 से 3 कैंसिल, तो कितना आ गया 77 सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल आ गया एरिया ऑफ 3 सेक्टर। अब जब हमारे पास में एरिया ऑफ 3 सेक्टर आ चुका है तो हम क्या करेंगे, जो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया दे रखा था उसमें से इनको माइनस कर देंगे, तो ये शेडेड पोर्शन जो है हमारे पास आ जाएगा जो हमें फाइंड आउट करना है। जो circles के अंदर इंक्लूड नहीं है एरिया वो हमारे पास आ जाएगा। तो देखिए कैसे करेंगे, अब यहाँ से निकालेंगे area of the triangle, area of the triangle, area of the triangle, area of the triangle not included, not included in the circle, in the circles कितना आएगा, तो वो आएगा यहाँ से area of the equilateral triangle और उसमें से माइनस कर देंगे क्या, area of the 3 sector. तो कितना आया था एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, यहाँ से लिख लेते हैं पहले area of equilateral triangle minus area of, area of 3 sectors, 3 sectors का एरिया। तो यहाँ से एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल कितना है, एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखा है, यहाँ से निकल के आया था अपना, सॉरी गिवन है अपने पास में 49 अंडर रूट 3 के इक्वल, उसमें से हम माइनस कर देंगे क्या, अ, एरिया ऑफ 3 सेक्टर्स, तो 3 सेक्टर्स का एरिया कितना आया था 77 के इक्वल। अब यहाँ से देखिए इसको सोल्व करते हैं, दोनों में से हम कॉमन ले तो कितना आएगा, वो आएगा 7। जब 7 इसके अंदर से हमने कॉमन लिया तो अंदर कितना बचा, अंदर यहाँ बच गया 7 अंडर रूट 3, ये आ गया, और माइनस में कितना बना, बचा 11, ये 11 बच गया।
अब देखिए अंडर रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है? सेवन को हम सेवन लिखेंगे, उसके बाद में सेवन को यहाँ भी सेवन लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए अंडर रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है? वो होती है वन पॉइंट सेवन थ्री के इक्वल। उसमें से हम माइनस कर देंगे कितना? इलेवन, ये करेंगे। अब यहाँ से हम सेवन से इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा? देखिए ये सेवन आएगा बाहर, अंदर देखिए जब सेवन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा देखिए सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो वन और टू कैरी चली जाएगी। उसके बाद देखिए सेवनटीन सेवन जा, ये होता है वन हंड्रेड नाइनटीन के इक्वल, और टू कैरी गई थी तो वो ऐड कर देंगे तो कितना बन जाएगा? वन हंड्रेड ट्वेंटी वन के इक्वल, और पॉइंट लगा है दो के बाद, ये लगा दिया। उसमें से हमें माइनस करना है कितना? इलेवन, इलेवन हमें माइनस करना है तो कितना आएगा? सेवन मल्टीप्लाई में, अब इनको माइनस करेंगे तो कितना आएगा? ये वन बचेगा, ये भी वन बचेगा, पॉइंट आएगा, उसके बाद में टू में से वन गया तो वन बचेगा और वो जीरो, यानी कि वन पॉइंट वन वन के इक्वल ये आ गया। अब इसको जब सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा कितना? Seven point seven seven centimetre square के इक्वल, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए दोस्तों, the area of an equilateral triangle is this. कह रहा है कि जो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल है वो हमें गिवन है। About each angular point as centre, कह रहा है कि प्रत्येक पॉइंट को एज ए सेंटर लेते हुए ए सर्कल इज डिस्क्राइब्ड। कह रहा है कि एक सर्कल जो है बनाया हुआ है विद रेडियस, जिसकी रेडियस जो है वो इक्वल है to half the length of the side of the triangle. Triangle की जो साइड है उसके हाफ के इक्वल है वो। कह रहा है कि find the area of the triangle not included in the circle. कह रहा है कि वो एरिया निकालिए जो सर्कल, ट्रायंगल का वो एरिया निकालिए जो सर्कल्स के अंदर इंक्लूड नहीं है। और यहाँ पे पाई की जो वैल्यू हमें यूज करनी है वो लेनी है थ्री पॉइंट वन फोर के इक्वल। तो देखिए दोस्तों सेम क्वेश्चन है जो अभी अभी हमने इलेवेंथ क्वेश्चन किया है, वैसा का वैसा ही क्वेश्चन है। तो इस तरह से देखिए ये है, ये दे रखा है एक इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो यहाँ से देखिए इसको सेंटर मानते हुए, इसको सेंटर मानते हुए और इसको सेंटर मानते हुए सर्कल्स बनाए हुए हैं। तो देखिए ये एक सर्कल हो गया, एक सर्कल यहाँ से थोड़ी छोटा बना दिया मैंने, तो ये कुछ ऐसे बड़ा बनेगा, यहाँ तक बनना बनेगा ये। और इसको सेंटर मानते हुए एक सर्कल यहाँ से बनेगा और इसको सेंटर मानते हुए एक सर्कल यहाँ से बनेगा।
ये इस तरह से circles बनेंगे। उसके बाद देखिए कह रहा है कि जो इन circles के इंक्लूड नहीं हो रहा एरिया वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए ये जो एरिया है, ये इन circles के बीच में जो एरिया है वो हमें फाइंड आउट करना है। सेम क्वेश्चन है ये, अभी अभी जो करा है हमने वैसा का वैसा क्वेश्चन है ये, ये ऐसे है। तो देखिए 60 डिग्री का एंगल ये बनेगा, 60 डिग्री का एंगल ये बनेगा और 60 का ये बनेगा। अब यहां से देखिए कैसे करेंगे, यहां हमें एरिया दे रखा है किसका, इक्विलेटरल ट्रायंगल का, उसकी साइड हमें गिवन नहीं है तो पहले साइड निकाल लेते हैं। यहां से हमें गिवन क्या है, area of, area of an equilateral triangle, equilateral triangle, equilateral triangle का एरिया दे रखा है कितना, वो दे रखा है one seven three two zero point five centimetre square के इक्वल। अब यहां से देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है एरिया फाइंड आउट करने के लिए, तो वो हम लगाएंगे यहां पे। तो एरिया का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, under root three by four into में साइड का स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है। तो यहां से देखिए हम क्या करेंगे, साइड के स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेंगे। देखिए अंडर रूट थ्री की वैल्यू हम यहां पे लेंगे कितनी, one point seven three two zero five, ये लेंगे हम अंडर रूट थ्री की वैल्यू। उसके बाद देखिए फोर और इंटू में साइड का स्क्वायर, ये रख दिया हमने, is equal to में लिखा one seven three two zero point five, ये आ गया। इस पॉइंट को जब रिमूव करेंगे तो नीचे आ जाएगा टेन, क्योंकि एक के बाद पॉइंट है इसलिए टेन हमने लिख दिया। अब देखिए यहां से हम निकाल लेते हैं साइड का स्क्वायर। साइड का स्क्वायर जब निकालेंगे तो ये सारी की सारी वैल्यू उधर चली जाएगी, साइड का स्क्वायर इधर रहेगा। तो यहां से देखिए आएगा one seven three two zero five upon में टेन, ये ऑलरेडी है, ये फोर है, ये ऊपर चला जाएगा मल्टीप्लाई में और डिवाइड में आ जाएगा क्या, ये आएगा one seven three two zero five. अब देखिए इसका पॉइंट जब रिमूव करेंगे, यहां लगा है ना पॉइंट, तो इसका पॉइंट जब रिमूव करेंगे तो कितने ऊपर कितने जीरो आएंगे, one two three four five, five zero, तो one two three four five, ये आ गया, आ गया। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। देखिए इससे तो ये कैंसिल हो गया और वन जीरो से वन जीरो कैंसिल हो गया, अब बच गया फोर एंड टेन थाउजेंड, ये आ गया। अब यहां से देखिए साइड के स्क्वायर की वैल्यू आई है, कितनी आ गई ये, ये आ गई four multiply by one two three four, ये आ गई। यहां से ये वैल्यू हमारे पास आ गई साइड के स्क्वायर की। हमें निकालनी है साइड की वैल्यू, तो साइड is equal to किसके होगी, देखिए साइड कैसे निकलेगी, अंडर रूट बोथ साइड कर देंगे। जैसे अंडर रूट करेंगे तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो साइड निकल, साइड बन जाएगा, ये साइड स्क्वायर जो है वो साइड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, साइड बन जाएगा। साइड is equal to कितना आएगा, फोर किसका स्क्वायर है, टू का, तो ये टू बन जाएगा।
टेन थाउज़ेंड किसका स्क्वायर है? तो ये है हंड्रेड का। ये हंड्रेड का स्क्वायर है तो ये आ गया। तो साइड की जो वैल्यू आ गई वो कितने के इक्वल आ गई? वो आ गई टू हंड्रेड सेंटीमीटर के इक्वल आ गई। ये आ गई साइड की वैल्यू, ये आ गई इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड की वैल्यू। अब क्या करेंगे देखिए, जब ये इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड की वैल्यू आ गई तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ये जो साइड आई है वो उससे हम क्या करेंगे, रेडियस निकाल लेंगे ईच सर्कल की, और वो किसके इक्वल होगी, वो इसके हाफ के इक्वल होगी। तो यहाँ से निकाल लेंगे radius, radius of each circle, radius of each circle is equal to आएगी 200 डिवाइड बाई 2 के इक्वल। तो ये आगे कितनी, 100 के इक्वल, यानी कि 100 सेंटीमीटर के इक्वल ये आ गई। ये आ गई रेडियस की वैल्यू। तो हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ सेक्टर निकाल सकते हैं। Area of sector, area of sector is equal to आएगी कितनी, थीटा अपॉन 360 इंटू में पाई आर स्क्वायर। ये वैल्यू होती है, ये होता है फॉर्मूला एरिया ऑफ सेक्टर का। तो यहाँ से देखिए थीटा कितना है 60 अपॉन में 360 इंटू में पाई, पाई कितना लेना है three one three point one four, तो 314 लिख देते हैं, पॉइंट को रिमूव कर लेते हैं, नीचे 100 लिख देते हैं, हो गया। इंटू में आर स्क्वायर, अब आर कितना है 100 मल्टीप्लाई बाई 100, ये आ गया। अब देखिए यहाँ से इस 100 से ये 100 कैंसिल हो गया, वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स हो गया। अब यहाँ से देखिए टू थ्री जा सिक्स हो गया और ये आ गया one five seven, one fifty seven into में हंड्रेड यहाँ से बचा और डिवाइड बाई थ्री, तो ये कितना आ गया, ये आ गया one one five seven into में हंड्रेड अपॉन में कितना थ्री, ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर एरिया आ गया वन सेक्टर का, एक सेक्टर का एरिया आ गया और सभी सेक्टर्स का एरिया क्या है, इक्वल है। तो यहाँ से क्या करेंगे, एरिया ऑफ थ्री सेक्टर निकाल लेंगे। तो यहाँ से आ जाएगा area of three sectors, area of three sectors is equal to आ जाएगा three multiply by one fifty seven into में हंड्रेड और अपॉन में थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल हो गया और ये कितना आ गया, ये आ गया one five seven zero zero centimetre square के इक्वल, ये आ गया। थ्री सेक्टर्स का एरिया हमारे पास में है और हमारे पास में एरिया है इक्विलेटरल ट्रायंगल का भी। तो अब फाइंड आउट कर लेते हैं। देखिए हम निकाल लेते हैं अब area of triangle, area of triangle not included, not included in the circle, in the circle तो किसके इक्वल आएगा? वो आएगा इक्विलेटरल के ट्रायंगल में से। इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो एरिया आया था कितना था, गिवन दे रखा है हमें कितना, 17320.5 के इक्वल। इसमें से हमें माइनस करना है कितना, हमें माइनस करना है 157, जो एरिया आया है थ्री सेक्टर्स का वो, तो 15700 ये हमें माइनस इसमें से करना है। तो देखिए जब माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे इसको, तो कितना आंसर आएगा, पॉइंट के बाद 5 में से 0 गए तो 5, 5 बचेगा। उसके बाद देखिए 0 में से 0 जाएंगे तो 0 बचेंगे, फिर 2 में से 0 जाएंगे तो 2 बचेंगे। उसके बाद देखिए 3, 3 का बन जाएगा 13, 13 में 7 जाएंगे तो 6 बचेंगे, बच गए। यहां बचा 6 और 6 में से 5 जाएगा तो 1 बचेगा और 1 में से 1 जाएगा तो 0। तो यहां से आ गया 1620.5 सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल, और यही हमारा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। क्वेश्चन नंबर 13 का फर्स्ट पार्ट देखिए दोस्तों, कह रहा है calculate length of minor arc P R Q. तो देखिए पी आर क्यू इसकी लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। ये हमें गिवन फिगर है, इसके अंदर कह रहा है कि ये लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। इस सेक्टर की जो आर्क है उसकी लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। देखिए कैसे करेंगे, यहां से हमें पता है थीटा, थीटा कितना दे रखा है 150। उसके बाद हमें रेडियस भी पता है, radius r is equal to कितनी दे रखी है, वो दे रखी है 14 सेंटीमीटर के इक्वल। अब क्या करेंगे, यहां से हम फॉर्मूला लगाएंगे length of the minor arc, length, length of the minor arc, minor arc P R Q is equal to आ जाएगा फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या आएगा, थीटा अपॉन 360 और इनटू में 2 पाई आर। ये आर्क के लिए फॉर्मूला होता है। तो यहां से देखिए थीटा की वैल्यू कितनी है, वो है 150 के इक्वल, तो 150 अपॉन में 360 और इनटू में 2 पाई आर, तो 2 पाई की जगह 22 अपॉन 7 और इनटू में आर कर देंगे। आर कितना है 14, तो 14 आ गया है। अब इसको सोल्व करते हैं, देखिए 0 से 0 कैंसिल, अब 3 पे करेंगे 3 5 जा 15 और 3 1 जा 3 3 2 जा 6 आ गया। अब यहां से देखिए 2 पे करेंगे तो 2 6 जा 12 आएगा और 7 1 जा 7, 7 2 जा 14 आ गया। अब 2 पे करें तो कितना आएगा, 2 3 जा 6 आ गया।
अब 11 को जब 5 सॉरी 22 को जब 5 से करेंगे तो कितना आएगा? ये आएगा 110 के इक्वल और डिवाइड बाई कितना है? थ्री के इक्वल। तो इसको हम सोल्व कर लेते हैं, कितना आएगा? ये आएगा थ्री थ्री जा नाइन के इक्वल, नाइन और टू इलेवन तो ट्वेंटी आ गया। तो ये आएगा थ्री सिक्स जा एटीन, अब टू बचा ज़ीरो, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सिक्स जा एटीन, तो thirty six point six six centimetre के इक्वल इसकी लेंथ आएगी। लेंथ ऑफ द आर्क हमारे हमने फाइंड आउट कर ली, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब इसके सेकंड पार्ट पर चलते हैं। सेकंड पार्ट देखिए, कह रहा है कि length of major arc P S Q, तो पी एस क्यू की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, मेजर आर्क है इसकी। तो देखिए पी एस यहाँ पे आएगा, पी एस क्यू, ये एस पॉइंट है और ये क्यू पॉइंट है। पी एस क्यू की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, ये आर्क की लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो आर्क है इसकी लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए थीटा, थीटा कैसे निकालेंगे हम? सबसे पहले थीटा की वैल्यू लिख, थीटा इज इक्वल टू आएगा कितना है, टोटल कितना होता है 360, और 360 में से हम माइनस कर देंगे कितना 150, क्योंकि हमें 150 ये तो पता है ना, ये वाला एंगल तो ये तो 150 दे रखा है ना, ये तो हमें पता है। तो 360 में से 150 हम माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा 50 और 160, ये आ गया 210 के इक्वल, तो ये आएगा 210 के इक्वल, ये आ गया। अब थीटा हमारे पास आ चुका है, रेडियस भी हमें गिवन है, कितनी दे रखी है, radius r is equal to दे रखी है 14 सेंटीमीटर के इक्वल। अब हम निकाल लेते हैं, इसको सोल्व कर लेते हैं। तो लेंथ, लेंथ ऑफ आर्क कितनी, P S Q is equal to होगा उसका फॉर्मूला थीटा अपॉन 360 और इनटू में कितना टू पाई आर. अब वैल्यू पुट कर देते हैं, यह आएगा 210 अपॉन में कितना, अपॉन में आएगा 360 और इनटू में कितना 2 और पाई की जगह 22 अपॉन सेवन और आर की जगह कितना 14, ये रख दिया। अब इसको सोल्व करेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल। अब करते हैं इसको 3 पे, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और ये कितने पे जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स पे, और सेवन से सेवन कैंसिल हो गया। अब देखिए टू पे करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व आ गया, फिर टू पे करेंगे टू थ्री जा सिक्स आ गया और ये टू सेवन जा फोर्टीन आ गया। अब और डिवाइड नहीं होगा तो देखिए यहाँ से ट्वेंटी टू को जब सेवन से करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा वन फिफ्टी फोर के इक्वल, वन फिफ्टी फोर और डिवाइड बाई कितना आएगा थ्री। अब इसको हम सोल्व कर लेते हैं, कितना आएगा, देखिए ये आएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो गया, थ्री वन जा थ्री हो गया, पॉइंट वन जीरो आया, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन, और ये किसमें आएगा सेंटीमीटर के अंदर, यानी कि fifty one point three three centimetre, three three centimetre के इक्वल इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके थर्ड पार्ट पर चलते हैं।
थर्ड पार्ट देखिए दोस्तों, कह रहा है कि एरिया ऑफ शेडेड सेक्टर, ये हमें फाइंड आउट करना है एरिया ऑफ शेडेड सेक्टर। तो देख पा रहे होंगे आप, ये आपको एरिया दिखाई दे रहा होगा, ये एरिया हमें फाइंड आउट करना है, ये शेडेड सेक्टर दिखाई दे रहा होगा हमें, इसका एरिया हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए कैसे करेंगे, यहां से हमें थीटा तो पता है कितना है, थीटा इज इक्वल टू दे रखा है थीटा 150 डिग्री के इक्वल ये दे रखा है। रेडियस हमें पता है आर कितनी दे रखी है, वो दे रखी है 14 सेंटीमीटर के इक्वल। अब एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया ऑफ शेडेड सेक्टर, उसका फॉर्मूला होता है area of shaded sector is equal to आ जाएगा थीटा अपॉन में 360 और इंटू में कितना, इंटू में पाई आर स्क्वायर। ये एरिया का फॉर्मूला है। तो यहां से देखिए थीटा कितना है 150 अपॉन में 360 और इंटू में कितना पाई 22 अपॉन में 7 इंटू में आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर कितना आएगा 14 इंटू 14 के इक्वल आएगा। तो 7 से कैंसिल करेंगे, 7 टू जा 14 आएगा, 0 से 0 कैंसिल हो गया। और ये देखिए 3 पे करते हैं, 3 5 जा 15 आएगा, ये कितना आएगा 3 1 जा 3, 3 2 जा 6 आ गया। और यहां से देखिए 2 पे कैंसिल करेंगे, 2 6 जा 12, फिर 2 पे करेंगे 2 3 जा 6 आ गया, 2 7 जा 14 आ गया। अब यहां से देखिए क्या आएगा, 7 5 जा 35, 35 2 जा कितना हो गया 70, और 70 को जब करेंगे हम मल्टीप्लाई 11 से तो 770 अपॉन में कितना आएगा 3 के इक्वल। अब इसको हम सोल्व करते हैं तो कितना आएगा ये देखिए 3 2 जा 6 आएगा, 1 कैरी 17 बन गया। अब कितने पे 3 5 जा 15 पे, अब 2 बचा 20 और 3 6 जा 18, फिर 2 बचा 3 6 जा 18, फिर सिक्स बच, 2 बचा 3 6 जा 18। तो ये आ गया कितना, ये आ गया 256.66 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए दोस्तों, कह रहा है कि 4 horses are tied to the 4 corner of a square. तो देखिए यहां से ये स्क्वायर दे रखा है, ये एक स्क्वायर दे रखा है, ये, ये यहां से एक स्क्वायर है। कह रहा है कि इसके प्रत्येक कॉर्नर के ऊपर, ईच कॉर्नर के ऊपर 4 कॉर्नर होते हैं ना इसके, तो 4 कॉर्नर्स के ऊपर हॉर्स को बांधा हुआ है, हॉर्स यहाँ पे बांधा हुआ है, टाइट करा हुआ है उनको। अब कह रहा है कि प्लॉट ऑफ साइड 20 सेंटीमीटर, ये रेक्टेंगुलर प्लॉट जो है उसकी साइड दे रखी है कितनी, वो दे रखी है 20 सेंटीमीटर के इक्वल। ये यहां से लेकर के यहां तक की लेंथ हमें गिवन है।
So that they are just reach one another. कह रहा है कि इस तरह से बांधा हुआ है कि वो जस्ट बस एक दूसरे के पास में पहुँच पाते हैं। जैसे इसको हम बांधा यहाँ पर तो ये इसके पास पहुँच गया, इसको बांधा यहाँ पे तो ये इसके पास पहुँच गया, ऐसे। तो कह रहा है कि वो एक दूसरे के पास पहुँच पा रहे हैं, बस इतना ही बांधा हुआ है उनको। Just reach one another, they eat all the grass within their range. कह रहा है कि उन्होंने सारी घास खाई है, सारी घास को चर लिया है, जो जो उसकी रेंज में, उनकी रेंज में जितनी भी घास है उस सारी घास को उन्होंने चर लिया है। उसके बाद में क्या कह रहा है, कह रहा है कि what will be left ungrazed. कह रहा है कितना एरिया है, what area will be left ungrazed, कितना एरिया ऐसा बचा है जो अनग्रेज्ड एरिया है, जिसमें घास नहीं चरी गई है, वो एरिया कितना है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए ये तो वो एरिया हो जाएगा जिसके अंदर वो घास चर रहे हैं, यानी कि ये वाला और ये वाला, ये वाला, ये वाला। उसके अलावा जो ये दिखाई दे रहा है शेडेड पोर्शन, ये वो एरिया है जिसके अंदर उन्होंने घास नहीं चरी, यानी कि यहाँ पे वो नहीं खा सकते, घास को यहाँ से नहीं खा सकते हो। तो देखिए इस एरिया को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले तो हमें पता है स्क्वायर का एरिया, ना सॉरी स्क्वायर की साइड हमें पता है, तो side of the square, side of the square, side of the square दे रखी हमें कितनी, 20 सेंटीमीटर के इक्वल। अब निकाल लेंगे एरिया ऑफ स्क्वायर, तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, area of the square is equal to आएगा साइड मल्टीप्लाई बाई साइड के इक्वल। तो साइड मल्टीप्लाई बाई साइड कितना आएगा, 20 मल्टीप्लाई बाई 20, तो ये हो गया टू टू ज़ा फोर एंड जीरो जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर। तो ये आ गया एरिया ऑफ किसका, स्क्वायर। स्क्वायर का एरिया हमारे पास आ चुका है 400 स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल, ये आ गया। अब देखिए यहाँ से आपको दिखाई दे रहा होगी जो साइड है वो टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड है। देखिए यहाँ तक हॉर्स पहुँच रहा है और दूसरा यहाँ तक भी हॉर्स पहुँच रहा है, तो ये हाफ के अंदर डिवाइड हो गई है, वो क्या है, रेडियस। ये आपको एक सर्कल का सेक्टर दिखाई दे रहा होगा, ये सर्कल का क्या है, सेक्टर दिखाई दे रहा होगा। तो कह रहा है कि यहाँ तक भी हॉर्स पहुँच रहा है और यहाँ तक भी हॉर्स पहुँच रहा है, तो ये क्या है, इसकी रेडियस बन गई, इस सेक्टर की रेडियस बन गई। तो यहाँ से देखिए radius of the sector, radius, radius of the sector, radius of the sector, each sector, each sector, सारी की सारी इक्वल आएँगी ना, ये जितनी है उतनी ये है और जितनी ये है उतनी ये है, तो सारी की सारी क्या है, रेडियस इक्वल है। तो radius of each sector is equal to कितना आएगा, वो आएगा 20 डिवाइड बाई 2 के इक्वल। तो यहाँ से आ जाएगा कितना, 10 सेंटीमीटर के इक्वल। अब ये आ चुकी है हमारे पास रेडियस ऑफ द सेक्टर। जब रेडियस आ गई तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, देखिए थीटा इज इक्वल टू, देखिए जो स्क्वायर होता है उसकी सभी, अ, जो एंगल होते हैं वो कितने के होते हैं, वो 90 डिग्री के होते हैं। तो यहाँ पे एंगल थीटा कितना हुआ, वो भी 90 डिग्री का होगा।
अब यहाँ से हम निकाल लेंगे एक का एरिया और उस, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, क्योंकि फोर सेक्टर है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ से हम करेंगे area of sector, area of each sector, area of each sector, each sector, प्रत्येक सेक्टर का जो एरिया आएगा वो उसका फॉर्मूला क्या बनेगा, थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी और इनटू में क्या, pi r square, pi r square लिख दिया। अब यहाँ से देखिए थीटा की वैल्यू कितनी है, 90 अपॉन में 360 इंटू में पाई कितना, 3.14। तो देखिए 314 लिखेंगे, डिवाइड बाई 100 कर देंगे, पॉइंट को रिमूव कर दिया हमने। उसके बाद देखिए आर स्क्वायर, आर कितना दे रखा है, आर अभी अभी फाइंड आउट किया हमने 10 के इक्वल, तो 10 मल्टीप्लाई बाई 10 आ जाएगा। आ गया। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दूसरे जीरो से दूसरे जीरो कैंसिल हो गई। अब एक जीरो से यहाँ जीरो कैंसिल और नाइन वन जा नाइन और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स हो गया। अब टू से करते हैं, टू टू जा फोर और टू वन सेवन ये आ गया। अब यहाँ से जो वैल्यू आ गई वो आ गई वन फाइव सेवन अपॉन में टू के इक्वल, ये आ गया हमारे पास, ये आ चुका है। अब ये आ गया किसमें, सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर, ये आया है एक सेक्टर का एरिया। अब हम मल्टीप्लाई कर लेंगे इसको फोर से, क्योंकि सभी के सभी सेक्टर्स का एरिया क्या है, इक्वल है, तो हम इसको बस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, सभी सेक्टर्स का एरिया आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए area of, area of four sector, four sectors is equal to आ जाएगा four multiply by one fifty seven upon में टू। तो देखिए टू से टू कैंसिल, अब वन फिफ्टी सेवन को थ्री टू से करेंगे तो कितना आएगा, थ्री वन फोर, और वो भी सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर। ये आ गया हमारे पास, आ गया। अब हम क्या करेंगे यहाँ से, अब हम कर देंगे इन फोर सेक्टर्स का एरिया माइनस किसमें से, एरिया ऑफ स्क्वायर में से। तो यहाँ से हमें निकल जाएगा वो पोर्शन जो अनग्रेज्ड एरिया है। तो area, area will be left ungrazed, area will be left, जो एरिया बच जाएगा अनग्रेज्ड यानी कि बिना, अ, खाए, हॉर्सों ने जिस, जिस एरिया को नहीं चरा वो एरिया बच जाएगा हमारे पास, तो वो क्या है, अनग्रेज्ड एरिया। तो अनग्रेज्ड इज इक्वल टू हो जाएगा area of, area of square और उसमें से माइनस कर देंगे area of four sectors, फोर सेक्टर्स का एरिया इसमें से माइनस कर देंगे। तो देखिए एरिया ऑफ स्क्वायर कितना आएगा, वो आएगा 400 के इक्वल, और उसमें से माइनस करेंगे फोर सेक्टर्स का एरिया कितना है, वो है 314 के इक्वल। अब देखिए जब माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 620 और ये 80, 86 के इक्वल, 86 सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या दे रखा है, इन द फिगर, कह रहा है कि फिगर के अंदर the shaded region represent a flower bed. जो शेडेड रीजन है वो फ्लावर बेड को रिप्रेजेंट कर रहा है। कह रहा है कि इफ ओ ए, ओ ए, ये ओ हो गया, ओ ए जो है वो 21 मीटर के इक्वल दे रखा है। तो देखिए यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस हो गया ओ ए, तो ओ ए दे रखा है 21 मीटर के इक्वल। ओ सी, ओ सी तो यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस ये दे रखा है कितना, ये दे रखा है 14 मीटर के इक्वल। तो अब कह रहा है कि find the area of the flower bed, तो फ्लोर बेड का हमें एरिया फाइंड आउट करना है। तो देखिए कैसे करेंगे, यहां देखिए दोस्तों यहां पे हमें दो सेक्टर्स नजर आ रहे होंगे। देखिए एक सेक्टर तो दिखाई दे रहा है यहां से लेकर के यहां तक का, ये स्मॉलर सेक्टर हो गया। उसके बाद में दूसरा सेक्टर दिख रहा होगा, ये बड़े वाला सेक्टर, ये बिगर सेक्टर हो गया। तो इनके अंदर देखिए हम क्या करेंगे, ये शेडेड पोर्शन कैसे फाइंड आउट करेंगे हम, जो कि फ्लोर बेड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो देखिए इसको हम फाइंड आउट करेंगे, हम क्या करेंगे, जो बड़े वाला सेक्टर है उसका एरिया निकालेंगे, उसमें से माइनस कर देंगे स्मॉलर जो, अ, सेक्टर है उसका एरिया। तो देखिए कैसे करेंगे, हमारे पास गिवन क्या है, ओ ए। ओ ए क्या है, ओ ए जो है वो है बड़े वाले सेक्टर का रेडियस। तो ओ ए को हम रेडियस लिखेंगे जो कि बड़े वाले सेक्टर की है। तो रेडियस कितनी है, वो दे रखी है 21 सेंटी, सॉरी, 21 मीटर के इक्वल। उसके बाद देखिए एक स्मॉलर सेक्टर की रेडियस भी हमें गिवन है जो कि ओसी के इक्वल है। तो ओसी भी रेडियस है हमारे पास जो कि किसके इक्वल है, वो दे रखी है कितनी, 14 मीटर के इक्वल। तो 14 मीटर के इक्वल है ये ओसी। अब क्या करेंगे, यहां से हमारे पास थीटा भी गिवन है, थीटा दोनों के लिए सेम है जो कि 90 डिग्री का दे रखा है। देखिए 90 डिग्री का एंगल, ये 90 का सिंबल है ना, तो ये 90 डिग्री का एंगल हमें गिवन है। अब यहां से हम क्या करेंगे, area of the floor bed is equal to area, area of the flower bed, flower bed किसके इक्वल होगा, flower bed is equal to, तो यहां से देखिए हम करेंगे थीटा अपॉन में 360 और इनटू में पाई आर स्क्वायर पाई आर। आर की जगह क्या करेंगे, जो बड़े वाला ले रहे हैं उसके लिए क्या है ओ ए, तो यहां पे ओ ए का स्क्वायर कर देंगे और माइनस करेंगे इसमें से थीटा अपॉन 360 और इनटू में कितना पाई ओ सी का स्क्वायर, ओ सी का स्क्वायर कर देंगे, पाई इनटू में ओ सी का स्क्वायर।
ओसी का स्क्वायर करेंगे यहाँ से। अब देखिए यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी और पाई, ये तो दोनों में कॉमन है ना, तो यहाँ से हम इसको कॉमन ले सकते हैं, थीटा अपॉन में थ्री सिक्सटी इंटू में पाई, तो अंदर कितना बचा, अंदर बचा ओ ए का स्क्वायर माइनस में ओ सी का स्क्वायर, ये आ गया। तो यहाँ से देखिए थीटा की वैल्यू कितनी है 90, तो 90 अपॉन में 360 और इंटू में पाई, पाई कितना है 22 अपॉन सेवन, और इंटू में क्या करेंगे, इंटू में यहाँ से करेंगे ओ ए का स्क्वायर, ओ ए कितना है, ओ ए है यहाँ से 21, तो 21 का स्क्वायर माइनस में 14 का स्क्वायर, ये आ गया। तो अब यहाँ से देखिए हम क्या करेंगे इसका, यहाँ से इसको हम सोल्व करें तो जीरो से जीरो, नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स हो गया। अब यहाँ से टू टू जा फोर, इसको कैंसिल आउट कर देंगे इलेवन के ऊपर, आ गया इतना। तो यहाँ से आ गया इलेवन अपॉन में फोर्टीन के इक्वल, ये आ गया यहाँ से इलेवन अपॉन में फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन, और मल्टीप्लाई में क्या करेंगे अब देखिए 21 का स्क्वायर कितना आएगा, 21 का स्क्वायर आएगा 441 के इक्वल, और माइनस कर देंगे 14 का स्क्वायर जो कि होता है 196 के इक्वल। अब इसको हम सोल्व करें तो कितना आएगा, तो देखिए यहाँ से 11 अपॉन में 14 और ये आएगा यहाँ से माइनस करने पे 11 माइनस में करेंगे कितना, 6 माइनस करेंगे ना तो बचेगा कितना, 5 बच गया। अब यहाँ से थ्री, थ्री को बनाएंगे 13, 9 और 4 13, ये आएगा 4 के इक्वल। फिर यहाँ बचा 3, 3 में से 1 गया तो कितना आएगा 2 के इक्वल, ये आ गया 2 के इक्वल। अब देखिए इसको हम डिवाइड करते हैं, जब इसको हम डिवाइड करेंगे कितने से, 7 से, तो हो जाएगा 7 पे, हाँ हो जाएगा। देखिए सेवन टू जा फोर्टीन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, अब कितने बचे, 3 बचे थर्टी फाइव, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव हो गया। अब देखिए 35 को जब 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 5, फिर 8 और ये 3, और डिवाइड बाय करना है 2 से, तो कितना आंसर आएगा, तो 2 से करेंगे देखिए टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, और ये आ गया टू टू जा फोर, पॉइंट टू फाइव जा टेन, तो one ninety two point five metre square के इक्वल ये एरिया हमारे पास आ जाएगा, एरिया ऑफ फ्लावर बेड। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें, और जो नए व्यूवर्स हैं पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and take care दोस्तों।